हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये ghatna chakra science का डिस्कशन है। हम लोग बायोलॉजी को DISCUSS करें। बायोलॉजी में हमारा टॉपिक चल रहा है हीनताजन्य असंक्रामक व अन्य रोग। इसमें जो प्रश्न अभी शेष रह गए हैं पहले उनको कंप्लीट करेंगे, लेकिन सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पर इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 76 नंबर जो प्रश्न है, यदि आंख का लेंस अपारदर्शी हो जाए तो आंख का रोग कहा जाता है। यदि आंख का जो लेंस है अपारदर्शी हो जाए तो आंख का जो रोग है वह क्या कहलाएगा? सही जवाब है मोतियाबिंद। मोतियाबिंद रोग जो होता है आंख के लेंस के अपारदर्शी होने पर होता है, यानी निकट दृष्टि दोष में दूर की वस्तुएं धुंधली दिखाई पड़ती हैं। ठीक है, दृष्टि वैषम्य, दृष्टि वैषम्य रोग में कॉर्निया या आंख का लेंस पूर्ण रूप से गोलाकार नहीं होता है तथा ग्लूकोमा बीमारी में आंख के पीछे स्थित दृश्य तंत्रिका धीरे-धीरे नष्ट हो जाती है। तो आंख के पीछे स्थित जो दृश्य तंत्रिका है वो क्या होता है, धीरे-धीरे खराब हो जाता है, नष्ट हो जाती है। 77 है, मोतियाबिंद के द्वारा मानव नेत्र का निम्नलिखित में से कौन सा भाग प्रभावित होता है? मोतियाबिंद के द्वारा मानव नेत्र का निम्नलिखित में से कौन सा भाग प्रभावित होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं, यानी डी ऑप्शन। आंख के पुतली के पीछे एक लेंस होता है। आंख की जो पुतली होता है इसके पीछे एक लेंस होता है जो केंद्र पर मोटा होता है। मोतियाबिंद होने पर नेत्र जो है, जो आंख है, आंख की जो दृष्टि है वो धुंधली हो जाती है और यह नेत्र लेंस के धुंधला हो जाने के कारण होता है। इसके निदान के लिए अपारदर्शी लेंस को हटाकर नया कृत्रिम लेंस जो है लगा दिया जाता है। 78 है, सूची वन सूची टू का जो है मिलान करके बताना है कि इनमें से कौन सा सही ऑप्शन है। तो चलिए मिलान करते हैं। अगर बात करें तो एट्रोपिन, देखिए एट्रोपिन का जो संबंध है वो किससे है? एट्रोपिन का संबंध तारा विस्फारण से है। ठीक है, ईथर का जो संबंध है किससे है? ईथर स्थानीय संज्ञाहरण से। नाइट्रोग्लिसरीन का जो संबंध है वो किससे है? तो हृदय की तकलीफ से है। और पायरेथ्रिन का संबंध मच्छर नियंत्रण से है। यानी सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है।
देखिए अगर बात करें तो एट्रोपिन एक ट्रोपेन एल्केलाइड है जिसे एट्रोपा वेलाडोना नामक पौधे से प्राप्त किया जाता है, जिसका उपयोग नेत्र की तारा विस्फारण में किया जाता है। ईथर एक रासायनिक यौगिक है जिसका सामान्य सूत्र आर ओ आर डैश होता है और इसका उपयोग स्थानीय संज्ञाहरण में किया जाता है। नाइट्रोग्लिसरीन भी एक रासायनिक यौगिक है जो कि रंगहीन, तैलीय और भारी तथा विस्फोटक युक्त होता है, जिसे नाइट्रेटिंग ग्लिसरॉल से प्राप्त किया जाता है। इसका उपयोग हृदय की तकलीफ जैसे एंजाइम तथा हार्ट अटैक की तकलीफ इत्यादि में किया जाता है, जबकि पायरेथ्रीन का उपयोग मच्छर नियंत्रण में करते हैं और इसे क्राइसेंथेमम, क्राइसेंथेमम सिरे, अ, सिनेरीफोलियम नामक पादप से प्राप्त करते हैं। तो क्राइसेंथेमम सिनेरीफोलियम नामक पादप से इसकी प्राप्ति होती है, ठीक है, याद रखिएगा। 29 है, मानव आंखों की पुतली जिस एल्केलाइड के अति तनु विलयन से फैलाई जाती है वह है। मानव आंखों की पुतली जिस एल्केलाइड के अति तनु विलयन से फैलाई जाती है वह है। इसका सही जवाब क्या होगा बताइए, कमेंट कीजिए। मानव आंखों की पुतली जिस एल्केलाइड के अति तनु विलयन से फैलाई जाती है वह है एट्रापिन। क्या है? एट्रापिन, सी ऑप्शन। मानव आंखों की पुतली एट्रापिन एल्केलाइड के अति तनु विलयन से फैलाई जाती है। इसका विकल्प जो सी है सही है। प्रश्न संख्या 80 यानी 80 नंबर जो प्रश्न है, स्लीप एपनिया एक भयंकर निद्रा दोष है जिसमें लोग क्या करते हैं? स्लीप एपनिया एक भयंकर निद्रा दोष है जिसमें लोग जिसमें लोग निद्रा में क्या करते हैं, बार बार थोड़ी थोड़ी देर के लिए श्वास जो है बाधित करते रहते हैं, यानी सोते वक्त थोड़ी थोड़ी देर के लिए इनका जो श्वसन की क्रिया है बाधित होता रहता है। तो स्लीप एपनिया एक भयंकर निद्रा दोष है, याद रखिएगा। सी ऑप्शन इसका सही जवाब है। स्लीप एपनिया एक निद्रा संबंधी विकार है, डिजीज है, जिसमें नींद में या स्लीप वक्त क्या होता है, स्लीपिंग वक्त यानी सोते वक्त श्वसन प्रवाह थोड़ी थोड़ी देर के लिए बाधित होते रहता है। 81 है, बायोलॉजिकल रिस्फेर्स बायोलॉजिकल रिफ्रेशिंग एक आधुनिक शल्य तकनीक है जिसके द्वारा उपचार करते हैं। बायोलॉजिकल रिस रिफ्रेशिंग एक आधुनिक शल्य तकनीक है जिसके द्वारा उपचार करते हैं। किसका उपचार करते हैं? बायोलॉजिकल रिसर्फेसिंग के द्वारा, आधुनिक शल्य तकनीक के द्वारा।
तो देखिए अगर बात करें, देखिए इसमें जो ऑप्शन दिया गया है मतलब कि डाउटफुल ऑप्शन है, इसके बारे में हम लोग DISCUSS करेंगे कि जो बायोलॉजिकल जो रिसर्फेसिंग जो है ये एक आधुनिक शल्य तकनीक है, इसका उपचार किस किस के लिए होता है, यानी इसका प्रयोग किस किस डिजीज के लिए उपचार में प्रयोग करते हैं। तो हड्डियों के अगर बात करें तो जोड़ में उनके सिरों पर, हड्डियों के जोड़ में जो सिरा होता है उनके सिरों पर चिकने और लचीले ऊतक की परत जो है चढ़ी होती है, जिसे कार्टिलेज कहते हैं। क्या कहते हैं? कार्टिलेज। यह दोनों हड्डियों के बीच एक गद्दी की तरह कार्य करती है, जिस पर हड्डियां आसानी से घूमती हैं, मूव करती हैं। आयु वृद्धि या चोट आदि कारणों से कार्टिलेज घिसने लगता है और हड्डियां आपस में रगड़ खाने लगती है, रगड़ाने लगता है, टक्कर होने लगता है, जिससे जोड़ों में दर्द और जकड़न रहने लगती है। इस रोग को संधिवात मतलब कि ऑर्थराइटिस कहते हैं। गंभीर रोगियों में संपूर्ण जोड़ प्रतिस्थापन यानी टोटल ज्वाइंट रिप्लेसमेंट इसका एकमात्र इलाज होता है। हालांकि आजकल संपूर्ण जोड़ प्रतिस्थापन के विकल्प के तौर पर केवल जोड़ों की यानी गठिया वाली सतह को जो है बदल बदलने की सुविधा भी चिकित्सा विज्ञान में अब उपलब्ध है, जिसे ज्वाइंट रिफ्रेशिंग या बायोलॉजिकल रिफ्रेशिंग के नाम से जाना जाता है। घुटनों, कंधों, नितंबों, एड़ी जैसे कशेरुकी प्राणियों के शरीर के जोड़ों का उपचार इस आधुनिक शल्य तकनीक के द्वारा होता है। इस प्रकार उत्तर के तौर पर दिए गए चारों विकल्पों में से किसी भी एक का चयन किया जा सकता है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग जो है इसने आरंभ में अपने आंसर की में जो है मतलब कि इसका जवाब दिया था, जो कि ए ऑप्शन माना था, लेकिन बाद में जारी संशोधित उत्तर कुंजी में आंसर की में इस प्रश्न को मूल्यांकन से ही बाहर कर दिया गया। 82 है, शरीर में लोहे की कमी से कौन सी बीमारी हो जाती है? शरीर में लोहे की आ, मतलब की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो याद रखिएगा सही जवाब है आयरन की कमी से होने वाला जो रोग है वो है एनीमिया, रक्त क्षीणता, सी ऑप्शन। शरीर में लोहे की कमी से एनीमिया की बीमारी हो जाती है। मानव शरीर को लोहे की प्रतिदिन आवश्यकता जो है 12 से 20 मिलीग्राम होती है। इसका स्रोत अंडा, मांस, फलियां, अनाज और हरी सब्जियां हैं। यह हीमोग्लोबिन और साइटोक्रोम एंजाइम का महत्वपूर्ण घटक है। 83 शरीर के अंदर लौह की कमी से उत्पन्न होने वाला जो रोग है वो कौन सा है? शरीर के अंदर लौह के कमी से उत्पन्न होने वाला जो रोग है वो कौन सा रोग है?
सही जवाब है रक्तहीनता, यानी सी ऑप्शन। सेम प्रश्न सेम जवाब। तो याद रखिएगा, आयरन की कमी से एनीमिया यानी रक्तहीनता नामक जो है रोग उत्पन्न होता है। 84 मदिरा के अतिशय सेवन से यानी मदिरा के ज्यादातर उपभोग करने से कौन सा रोग होता है? शराब का सबसे ज्यादा सेवन करने से जो रोग होता है वो कौन सा रोग होता है? तो याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार पूछा गया है इसका, यानी मदिरा के ज्यादा उपभोग से, ज्यादा सेवन से जो रोग होता है यकृत का शोषण रोग, यकृत का शोषण रोग, यानी डी ऑप्शन इसका सही जवाब है। इसके बारे में अगर बात करें तो अत्यधिक मात्रा में शराब के सेवन से लीवर सिरोसिस या यकृत का शोषण रोग हो जाता है। इस रोग में यकृत कोशिकाएं बड़े पैमाने पर नष्ट हो जाती हैं और उनके स्थान पर फाइबर तंतुओं का निर्माण हो जाता है। 85 ओरल सबम्यूकस फाइब्रोसिस बीमारी का कारण क्या है? ओरल सबम्यूकस फाइब्रोसिस बीमारी का जो कारण है वो क्या है? तो याद रखिएगा, ओरल सबम्यूकस फाइब्रोसिस बीमारी का जो महत्वपूर्ण कारण है वो है तंबाकू युक्त गुटखा, सी ऑप्शन। यह मुंह में जो तंबाकू युक्त गुटखा जो होता है, मुंह में यानी माउथ में सूजन और माउथ के अंदर फाइब्रोसिस ऊतकों से जुड़ा एक दुर्लभ विकार है, ठीक है, डिजीज है। ये बीमारी जो है मुंह के अंदर आ, क्या होता है, छालों के रूप में या लालिमा के साथ शुरू होता है। मुंह का जो चौड़ाई होता है वो कम हो जाता है, अंत में कड़ी रेशेदार ऊतक के रूप में ये बदल जाता है। मुंह के अंदर का जो भाग होता है वो कठोर हो जाता है, जिसके कारण खाने, बोलने और मुंह खोलने जैसे मौखिक कार्यों में कठिनाई उत्पन्न हो जाती है। यह बीमारी एशियाई और भारतीय क्षेत्रों में तंबाकू युक्त गुटखा चबाने से जुड़ा हुआ है। 86 पीलिया से दुष्प्रभावित होता है। पीलिया से वह कौन सा अंग है जो प्रभावित होता है? पीलिया यानी जॉन्डिस, जॉन्डिस से प्रभावित होने वाला जो अंग है वो कौन सा है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत बार पूछा गया है। तो पीलिया से दुष्प्रभावित जो अंग होता है, जो प्रभावित होता है, वो होता है यकृत, सी ऑप्शन। जॉन्डिस एक घातक रोग है, पीलिया एक घातक रोग है जिसमें लीवर प्रभावित होता है। इस रोग में यकृत कोशिकाएं रुधिर से बिलिरुबिन को ग्रहण नहीं कर पाती हैं, अतः पीलिया बिलिरुबिन रुधिर में ही रहकर पूरे शरीर में फैल जाता है और इसमें त्वचा एवं नेत्र पीले पड़ जाते हैं। उपयुक्त उपचार के अभाव में रोगी की जो है मृत्यु तक हो सकती है।
87 है, कौन सी बीमारी सबसे कम संक्रामक है? कौन सी बीमारी सबसे कम संक्रामक है? वह बीमारी जो सबसे कम संक्रामक है वह है पीलिया यानी जॉन्डिस। देखिए दिए गए प्रश्न में जो बीमारियां हैं मम्स, कालरा और तपेदिक, ये संक्रामक रोग हैं, जबकि पीलिया अपने आप में एक संक्रामक रोग नहीं है। पीलिया रोग इसमें या जॉन्डिस में अगर बात करें तो त्वचा और नेत्र पीली पड़ जाती है, मूत्र जो होता है, यूरिन जो होता है पीला हरा सा, और मल जो है भूरा हो जाता है। 88 मुर्गियों में रिकेटस रोग किस विटामिन के कमी के कारण होता है? मुर्गियों में रिकेटस जो रोग है किस विटामिन के कमी के कारण होता है? याद रखिएगा, मुर्गियों में रिकेटस नामक जो बीमारी होती है जिस विटामिन के कमी के कारण होती है वह विटामिन है विटामिन डी। विटामिन डी के कमी के कारण मुर्गियों में रिकेटस नामक बीमारी हो जाती है। इसके बारे में दो तीन पॉइंट अगर बात करें तो देखिए, विटामिन डी सभी प्राणियों की हड्डियों के लिए उपयोगी है। विटामिन डी सभी प्राणी के हड्डियों के लिए काफी उपयोगी है, जिसकी कमी से रिकेटस रोग होता है। यह रोग मुर्गियों में ही नहीं बल्कि मनुष्यों में भी होता है। विटामिन डी प्रायः दूध, अंडा और सूरज के किरणों से प्राप्त किया जा सकता है। 89 है, मैडकाऊ रोग का कारक क्या है? मैडकाऊ रोग का जो कारक है वो क्या है? किस कारण मैडकाऊ रोग हो जाता है? तो याद रखिएगा, अगर बात करें तो मैडकाऊ रोग का जो कारक है वो है आपका प्रायोन्स। क्या है? प्रायोन्स। मैडकाऊ रोग मवेशियों के मस्तिष्क को प्रभावित करने वाला एक घातक रोग है, जानलेवा बीमारी है। मस्तिष्क में उपस्थित प्रायोन नामक विकृत प्रोटीन इस रोग का कारक है। प्रश्न संख्या नाइन्टी नब्बे, ब्राइटस रोग शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? ब्राइटस रोग शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? तो देखिए, अगर बात करें तो ब्राइटस जो रोग है शरीर के जिस भाग को ये अत्यधिक प्रभावित करता है वह है गुर्दा, यानी ऑप्शन ए। ब्राइटस रोग को यूरेमिया भी कहते हैं। ब्राइटस रोग को, ब्राइटस डिजीज को यूरेमिया भी कहते हैं। यह शरीर में गुर्दे या किडनी को प्रभावित करता है। इस रोग में वृक्कों की जो कार्यकी है ये गड़बड़ हो जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप रुधिर में यूरिया की मात्रा बढ़ जाती है। 91 फुफ्फुस धुलमियता, फुफ्फुस धुलमियता या न्यूमोकोनियोल न्यूमोकोनियोसिस से वे श्रमिक रोगग्रस्त होते हैं जो मुख्यतः कार्यरत हैं। कहां पर?
देखिए, फुफ्फुस धूलमियता से वे श्रमिक, ये वे आ, आ, जो आ, कह सकते हैं कि जो श्रमिक होते हैं, जो काम करते हैं, वो ज्यादातर रोगग्रस्त हो जाते हैं। किसके आ, मतलब कि कहां पर काम करने से ये रोग उनमें हो जाता है? याद रखिएगा, कोयला खनन उद्योगों में श्रमिक जो होते हैं ज्यादातर किस रोग से ग्रसित हो जाते हैं? तो फुफ्फुस धूलमियता या न्यूमोकोनियोसिस नामक रोग से, बी ऑप्शन। देखिए, न्यूमोकोनियोसिस से वे श्रमिक रोगग्रसित हो जाते हैं जो कोयला खनन उद्योग में कार्य करते हैं। इसमें श्रमिकों के फेफड़े यानी लंग्स प्रभावित होते हैं, सांस लेने में उनको काफी तकलीफें होती हैं। 92 है, रक्त ग्लूकोज स्तर सामान्यतः व्यक्त किया जाता है। रक्त ग्लूकोज स्तर सामान्यतः व्यक्त किया जाता है, याद रखिएगा मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर में, मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर में जो है रक्त ग्लूकोज को व्यक्त किया जाता है, बी ऑप्शन। रक्त ग्लूकोज या शर्करा का स्तर मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर में व्यक्त किया जाता है। ग्लूकोज की सामान्य मात्रा 100 मिलीग्राम प्रति 100 मिलीलीटर होती है। रक्त ग्लूकोज के नियमन के लिए पैंक्रियाज से इंसुलिन नामक हार्मोन का स्राव होता है। इस हार्मोन के कमी से रक्त में ग्लूकोज की मात्रा 300 से 500 मिलीग्राम प्रति 100 मिलीलीटर रुधिर तक बढ़ जाती है, जिसे मधुमेह रोग, मधुमेह का रोग हो जाता है, डायबिटीज आ, मतलब रोग जो होता है हो जाता है। और 93 है, गलती से अगर बात करें तो एक स्टेटमेंट है कि गलती से रामू किसी इंजेक्शन को अधिक मात्रा में लगा लेता है, जिसके कारण उसे ऐंठन, मिर्गी, बेहोशी हो जाती है। अंततः कुछ समय पश्चात उसकी मृत्यु भी हो जाती है। इसका कारण क्या है? तो ऑप्शन को देखिए, ऑप्शन को देखिएगा तब समझ में आएगा कि इसका सही जवाब क्या होगा। कह रहा है कि गलती से रामू जो है किसी इंजेक्शन को अधिक मात्रा में इंजेक्ट कर लेता है, जिसके कारण उसे जो है ऐंठन, मिर्गी और बेहोशी हो जाती है और कुछ समय बाद उसकी मृत्यु भी हो जाती है। तो वह मतलब कि क्या करता है, किस कारण उसमें ऐसा मतलब कि बदलाव आता है? तो देखिए, अगर बात करें तो इसका सही जवाब हो जाएगा रक्त में असामान्य शर्करा सांद्रता, ठीक है, शर्करा सांद्रता का। यदि किसी मनुष्य के रुधिर में असामान्य शर्करा सांद्रता उत्पन्न हो जाती है तो उसे ऐंठन, मिर्गी और बेहोशी हो जाती है। ऐसे मनुष्य की कुछ समय बाद मृत्यु हो जाती है। शरीर में इंसुलिन नामक हार्मोन रक्त में शुगर का जो है यानी शर्करा का नियमन करता है। 94 निम्न में से कौन सा रोग वैक्सीनेशन के द्वारा नियंत्रित नहीं किया जा सकता है? निम्न में से वह कौन सा रोग है जो वैक्सीनेशन के द्वारा कंट्रोल नहीं किया जा सकता है?
इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए मधुमेह। प्रश्नगत रोगों में से पोलियो, काली खांसी और चेचक को तो वैक्सीनेशन के द्वारा कंट्रोल किया जा सकता है, लेकिन मधुमेह के लिए वैक्सीनेशन नहीं होता है। मधुमेह अग्नाशय से संबंधित रोग है जो इंसुलिन का पर्याप्त स्राव नहीं होने के कारण होता है। इस रोग में शर्करा की मात्रा रक्त और मूत्र में आ जाती है। इंसुलिन का पर्याप्त मात्रा में स्राव नहीं होने पर यकृत में ग्लाइकोजन संचित नहीं हो पाता है और रक्त में शर्करा की मात्रा जो है वो बढ़ जाती है। 95 है, किस अंग की कुसंक्रिया के कारण मधुमेह रोग होता है? किस अंग की कुसंक्रिया के कारण मधुमेह रोग होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा अग्नाशय, ऑप्शन ए। ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। देखिए अगर बात करें तो प्रश्नगत विकल्पों में अग्नाशय की कुसंक्रिया के कारण मधुमेह रोग होता है। 96 निम्न में से किसकी कमी से मनुष्य में मधुमेह होता है? किसकी कमी से मनुष्य में मधुमेह होता है? इंसुलिन की कमी से मनुष्य में मधुमेह नामक रोग होता है। इंसुलिन एक हार्मोन है जिसका उत्पादन अग्नाशय में स्थित लंगरहैंस की द्वीपिकाओं या आइलेटस ऑफ लंगरहैंस की बीटा कोशिकाओं के द्वारा होता है। यह ब्लड में शर्करा का नियमन करता है। इसकी कमी से व्यक्ति में मधुमेह नामक जो है रोग हो जाता है। इसकी अधिकता से रुधिर में ग्लूकोज की मात्रा कम रहने लगती है। 97 निम्नलिखित में से कौन से मधुमेह से संबंधित है जो प्रौढ़ों का एक सामान्य रोग है? निम्नलिखित में से कौन कौन से मधुमेह से संबंधित है जो प्रौढ़ों का एक सामान्य रोग है? तो यहाँ पे आ, कुट दिया गया है, चयन कीजिए, सही जवाब क्या होगा बताइए। तो देखिए इसमें पहला और तीसरा जो है इसको ध्यान से देखिए, रक्त में शर्करा का ऊंचा स्तर और चौथा है रक्त में इंसुलिन की अधिक मात्रा। यानी कौन कौन से मधुमेह से संबंधित है जो प्रौढ़ों का एक सामान्य रोग है? तो पहला और सॉरी पहला और चौथा सही नहीं है, पहला और तीसरा रक्त में इंसुलिन की निम्न मात्रा, अधिक मात्रा यहां पे दिया गया है, बाय मिस्टेक ऐसा हो गया, तो निम्न मात्रा याद रखिएगा। तो पहला और तीसरा सही स्टेटमेंट है, यानी डी ऑप्शन। अग्नाशय की लंगरहैंस की दीपिकाओं की जो है बीटा कोशिकाओं से जब अल्प मात्रा में इंसुलिन का स्राव होता है तो रक्त में, ब्लड में शुगर की मात्रा बढ़ जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप व्यक्ति में मधुमेह रोग की संभावना यानी डायबिटीज की संभावना बढ़ जाती है। यह रोग जो होता है सामान्यतः प्रौढ़ व्यक्तियों में होता है।
98 रक्त में ग्लाइकोसिलेटेड हीमोग्लोबिन का मापन निम्नलिखित में से किसके प्रबंधन के लिए लाभदायक है? रक्त में ग्लाइकोसिलेटेड हीमोग्लोबिन का मापन निम्नलिखित में से किसके प्रबंधन के लिए लाभदायक है? सही जवाब है मधुमेह, सी ऑप्शन। रक्त में ग्लाइकोसिलेटेड हीमोग्लोबिन का मापन मधुमेह प्रबंधन के लिए लाभदायक है। इसके द्वारा रक्त में पिछले 8 से 12 सप्ताह की शुगर की मात्रा का पता लगाया जाता है। इसके बाद 99 कथन ए कह रहा है कि डायबिटीज इंसिपिडस, डायबिटीज या उदक मेह वाले व्यक्ति को प्राय प्यास लगती है। कारण, उदक मेह वाला व्यक्ति वेसोप्रेसिन के अतिशय स्राव से ग्रस्त रहता है। इन दोनों में से कौन सा कथन सत्य है आपको बताना है। तो अगर बात करें तो इसमें ए सही है, लेकिन जो कारण आर दिया गया है वो गलत है। देखिए, डायबिटीज इंसिपिडस या उदक मेह वाले व्यक्ति को प्राय बहुत ज्यादा प्यास लगती है, क्योंकि इसमें शरीर का डिहाइड्रेशन यानी निर्जलीकरण हो जाता है और इसके उपचार के लिए एडीएच का प्रयोग करते हैं, जिसे पिट्रेसिन कहते हैं। वेसोप्रेसिन या एडीएच की अधिकता होने पर मूत्र गाढ़ा और रुधिर तनु हो जाता है, जिससे रुधिर दाब बढ़ जाता है। प्रश्न संख्या 100, कथन ए, विस्की पीने से मूत्र त्याग की बारंबारता बढ़ जाती है। विस्की पीने से मूत्र त्याग करने की इच्छाएं काफी होने लगती है, प्रबल होने लगती है, बार-बार मूत्र त्याग करने की इच्छा होने लगेगी। कारण, एल्कोहल के अंतर्ग्रहण से शरीर में वेसोप्रेसिन का स्राव बढ़ जाता है। इसमें अगर बात करें तो इसमें कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सही नहीं है, या दोनों सही है, एक दूसरे की व्याख्या कर रहे हैं। तो देखिए अगर बात करें तो ए सही है, आर गलत है, यानी सी ऑप्शन। मस्तिष्क की सुरक्षित लटकी संरचना प्यूटरी ग्लैंड या पीयूष ग्रंथि होती है, जिससे वेसोप्रेसिन नामक हार्मोन का स्राव होता है। इसे एडीएच हार्मोन भी कहते हैं, एडीएच याद रखिएगा। इसका प्रमुख कार्य है किडनी यानी वृक्क नलिकाओं के दूरस्थ कुंडलित भाग तथा संग्रह नलिकाओं से जल के रुधिर में पुनरावशोषण को बढ़ाना है, ठीक है। और कॉफी, चाय या विस्की के सेवन से शरीर में एडीएच हार्मोन की जो मात्रा होती है वो घट जाती है, जिससे मूत्र की मात्रा बढ़ने से बार-बार मूत्र त्याग की इच्छा जो है होती है और शरीर का डिहाइड्रेशन हो जाता है, शरीर का निर्जलीकरण हो जाता है। प्रश्न संख्या 101 यानी 101, निम्नलिखित में से किसके बीज मधुमेह के रोगी को रक्त शर्करा का स्तर सामान्य बनाए रखने में लाभ पहुंचाते हैं? वह कौन सा बीज है जो मधुमेह के यानी डायबिटीज के रोगी को उनके ब्लड शुगर का स्तर सामान्य बनाए रखने में काफी बेनिफिट होते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा मेथी के बीज यानी डी ऑप्शन।
देखिए, अगर बात करें तो मेथी एक आवृत बीजी पादप है जिसका बीज मधुमेह के रोगी की रक्त शर्करा को सामान्य बनाए रखने में लाभ पहुंचाता है। इसके अलावा यह जो होता है शरीर में कोलेस्ट्रॉल तथा ट्राइग्लिसराइड को कम करता है, ठीक है, और यह स्तन तथा कोलन के कैंसर से बचाव में भी उपयोगी होता है, क्योंकि मेथी के पौधों का मुख्य उपयोग पाचन में सहायक से है। भारतवर्ष में मेथी के बीज को मेथी का दाना कहा जाता है, जो कि पुष्प में निषेचन के बाद बीजांड से निर्मित होता है। 102 ब्रिटिश अनुसंधानों के द्वारा उद्घाटित किया गया है कि करी पत्ता भारत का देशज है और फार्मास्यूटिकल कंपनियों के लिए कई अरब डॉलर के उत्पादन की क्षमता रखता है। किस रोग के इलाज के लिए करी का पत्ता का जो दवा है वो किया जाता है, दवा तैयार किया जाता है। ब्रिटिश अनुसंधानों के द्वारा उद्घाटित किया गया है कि करी पत्ता भारत का देशज है और फार्मास्यूटिकल कंपनी के लिए ये कई अरब डॉलर के उत्पादन की क्षमता भी रखता है। किस रोग के इलाज के लिए करी पत्ता का दावा किया जाता है? याद रखिएगा, सही जवाब है मधुमेह। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। ब्रिटिश अनुसंधानों के द्वारा उद्घाटित किया गया है कि करी पत्ता भारत का देशज है और फार्मास्यूटिकल कंपनियों के लिए कई अरब डॉलर के उत्पादन की क्षमता रखता है। यह मधुमेह के इलाज के लिए उपयोगी है। मधुमेह इंसुलिन हार्मोन के कमी के कारण होने वाली बीमारी है। 103 मधुमेह के उपचार के लिए प्रयुक्त हार्मोन इंसुलिन का आविष्कार किया था। मधुमेह के उपचार के लिए प्रयुक्त हार्मोन इंसुलिन का आविष्कार किया था। तो इसका सही जवाब है एफ जी बेंटिक ने, एफ जी बेंटिक यानी ऑप्शन ए। 1923 में कनाडा के दो वैज्ञानिक बेंटिंग तथा बेस्ट ने मैक, मैक्लियोड नामक वैज्ञानिक की सहायता से इंसुलिन नामक हार्मोन का सक्रिय सतत जो है या सक्रियत जो है तैयार किया। इसके लिए बेंटिंग और मैक्लियोड को नोबेल पुरस्कार दिया गया 1923 में। इंसुलिन हार्मोन का संबंध रुधिर में ग्लूकोज के नियमन से है। 104 सीयूटी का सर्वमान्य दुष्प्रभाव क्या है? सीयूटी का सर्वसामान्य जो दुष्प्रभाव है वो क्या है? सही जवाब है रक्तस्राव, ऑप्शन ए। सीयूटी का सर्वसामान्य दुष्प्रभाव है रक्तस्राव। पहली बार रक्तस्राव एक सामान्य समस्या है जब सीयूटी लगाया जाता है। 105 और एम्फाइसिस एक ऐसी व्याधि है जो पर्यावरणीय प्रदूषण के द्वारा होती है और इससे प्रभावित जो मानव अंग है वो कौन सा है? एम्फाइसिस एक ऐसी मतलब कि बीमारी या कह सकते हैं कि डिजीज है जो पर्यावरणीय प्रदूषण के द्वारा, पर्यावरण के प्रदूषण के द्वारा होती है और इस आ, मतलब कि व्याधि में जो प्रभावित मानव अंग है वो कौन सा है?
तो आपको मालूम है ज्यादातर पर्यावरणीय प्रदूषण से लंग्स यानी फेफड़ा जो है प्रभावित होता है, तो इसका सी ऑप्शन सही जवाब है। एम्फाइसिस एक प्रकार का क्रॉनिक प्रतिरोधी फुफ्फुसीय रोग है जिसमें मनुष्य का फेफड़ा प्रभावित होता है। 106, एस्पिरिन के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? एस्पिरिन के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? एस्पिरिन मादक दर्दनाशक दवाओं के अंतर्गत आता है, बी ऑप्शन इसका सही जवाब है। एस्पिरिन जिसे एसिटिल सैलिसिलिक एसिड भी कहते हैं, एक न्यूरोलॉजिकली सक्रिय दवा है जो अक्सर हल्के दर्दों से छुटकारा पाने के लिए दर्द निवारक, ज्वर शामक तथा शोथ, शोथ निरोधी दवा के रूप में प्रयोग में लाई जाती है। एस्पिरिन का प्रयोग लंबे समय के लिए कम मात्रा में हृदयाघात, इसके बाद अगर मस्तिष्क कहें, मस्तिष्क आघात और रक्त के थक्कों की रोकथाम के लिए भी किया जाता है। एस्पिरिन मादक दर्दनाशक दवाओं के अंतर्गत नहीं आता है। 107 है, कोरोनरी धमनी बाईपास सर्जरी में जो रक्त वाहिका ग्राफ्ट के लिए प्रयोग में लाई जाती है वह होती है। कोरोनरी धमनी बाईपास सर्जरी में जो रक्त वाहिका ग्राफ्ट के लिए प्रयोग में लाई जाती है वह होती है। तो याद रखिएगा इनमें से कोई नहीं, डी ऑप्शन। जब कोई हृदय धमनी अवरुद्ध हो जाती है तो शल्य क्रिया के द्वारा शरीर के किसी अन्य भाग से नस निकालकर उसे हृदय की धमनी में अवरुद्ध हुए स्थान के समानांतर जोड़कर हृदय में निर्बाध रक्त प्रवाह के लिए वैकल्पिक जो है रक्त पथ यानी बाईपास बना देते हैं। इसी शल्य क्रिया तकनीक को बाईपास सर्जरी कहते हैं। प्रायः छाती के अंदर से मेमरी धमनी या हाथ से रेडियल धमनी या पैर से सेफनस वेन निकालकर हृदय की धमनी से जोड़ी जाती है। प्रश्न संख्या 108 पूछा गया कि अस्पताल के निम्नलिखित में से किस भाग में कैथ लैब होगी? अस्पताल के किस विभाग में, किस डिपार्टमेंट में कैथ लैब होगी? कैथ लैब तो याद रखिएगा कार्डियोलॉजी विभाग में। प्रायः अस्पताल के हृदय रोग विभाग में कैथ लैब होती है। कोरोनरी धमनी रोग की पहचान और उसके उपचार के लिए विभिन्न परीक्षण और प्रक्रियाओं को संपादित करने के लिए चिकित्सक इस लैब का प्रयोग करते हैं। 109 भारत में आज रोग निवारण कार्य के लिए जिस पोषणहीनता स्थिति को परम अग्रता देना आवश्यक है वह है। भारत में आज रोग निवारण कार्य के लिए जिस पोषणहीनता स्थिति को परम अग्रता देना आवश्यक है वह रोग है।
याद रखिएगा जीरोपैथेल्मिया, जीरोपैथेल्मिया यानी इसका सही जवाब हो जाएगा सी ऑप्शन। जीरोपैथेल्मिया नेत्र में विटामिन ए या रेटिनॉल की कमी से होने वाला एक प्रमुख रोग है, जिसमें नेत्र की कॉर्निया की कोशिकाएं सूखने लगती है तथा शल्की भवन हो जाता है और दृष्टि क्षमता प्रभावित हो जाती है। इस पर ध्यान देना काफी जरूरत है। कलाय खंज अधिक मात्रा में खाने से होता है। कलाय खंज किसको ज्यादा खाने से होता है? तो याद रखिएगा खेसारी दाल को अत्यधिक उपभोग से कलाय खंज नामक डिजीज होता है, ऑप्शन ए। खेसारी दाल को भोजन के रूप में अत्यधिक उपयोग किए जाने से शरीर में कलाय खंज नामक जो है रोग हो जाता है। 111 औषधि वितरण में काम आने वाली संपुट किसके बने होते हैं? ब्लैंक कैप्सूल्स किसके बने होते हैं? तो याद रखिएगा सही जवाब है सी ऑप्शन और डी ऑप्शन, मांडी यानी मांड और श्लेष के। औषधि वितरण में काम आने वाली वेजिटेरियन खाली संपुट यानी ब्लैक, ब्लैंक कैप्सूल स्टार्च यानी मांडी से, जबकि नॉन वेजिटेरियन खाली संपुट श्लेष से निर्मित होते हैं, जो कि पेट में जाकर आसानी से गल जाते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप दवा बिना किसी अवरोध के शरीर में पहुंच जाती है। इसी के साथ आज का जो सेशन है समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में प्रमुख पादप रोग के बारे में DISCUSS करेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।